इंडियन न्यूस 24 आउर अमेरिका में जिस तरह ठंड पढ़ रही है वैसी अगर हमारे यहां पढ़ने लगे तो न जाने कितने चल बसे वहाँ इतनी ठंड पढ़ रही है कि नदिया बर्फ में तबदील हो गई है सोचिए जो जलियर जन्तू पानी के अंदर होंगे उन पर क्या बीत रही होगी अमेरिका के शेलो ट्रिवर स्वेंप पार्फ के पेच पर एक वीडियो अपलोड किया गया है जिसमें किसी ने वाई सोव किया है कि क्या आपको पता है कि बर्फ में मगरमच कैसे जिन्दा रहते होंगे इस वीडियो में दिखाया गया है कि कई मगरमच बर्फ में जम गये है एक विशाल काय मगरमच का आधा मूह बर्फ से बाहर है और पूरा शरीर बर्फ से ढख गया है अगर वो चाहे भी तो हिल नहीं सकता ऐसे में उनका जीना वाकई अपने आप में किसी आश्चर्य से काम नहीं है वैसे ऐसा लोगों का मानना है कि मगरमच पानी में माइनस चालीस डिग्री सेंटिग्रेट तक के तापमान में भी जिन्दा रह सकते हैं ज्यादा तर मगर्मच ठंड के मौसम में नीन में रहते हैं उन्हें खाना पचाने में ज्यादा वक्त लगता है, इसलिए वे सुस्त भी हो जाते हैं मगर्मच वैसे भी शिकार के बाद घंटों सुस्त पड़े रहते हैं अगर उन्हें सांस लेने भर की जगे मिलती रह तो कई दिन बिना हिलाग ले वे जिंडा रह सकते हैं। साउथ हीस्ट के रोलेना में वर्फ का जमना बेहत आम बात है। ऐसा आये दिन होता रहता है, है नहेरान करने वाली। अब मत कहिएगा कि हमारे यहां ठान पड़ रही है।